तो फ्रेंड जैसे ही आप अपनी बैंक ब्रांच जाओगे तो आपको कुछ इस तरीके से एक फॉर्म मिलने वाला है, जिसको हम बोलते हैं कस्टमर रिक्वेस्ट फॉर्म। आखिरकार आपको इस फॉर्म को कैसे फिलअप करना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे और आप इस फॉर्म का इस्तेमाल करके कैसे बहुत आसान तरीके से आप यहाँ पे अपने सिंगल लॉकर को आप यहाँ पे जॉइंट में कन्वर्ट कर सकते हो। बहुत आसान है, बहुत सिंपल है फ्रेंड। कैसे करना है आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट आप सभी के लिए शेयर करता रहता हूं इस चैनल पर। सबसे पहले कोई भी प्रॉब्लम होगी सबसे पहले इस चैनल पर फ्रेंड शेयर होगी। तो चलिए आप यहां पे सपोर्ट कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। अब यहाँ पे फिल करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड आपको ऊपर का जो पोर्शन दिख रहा होगा जो कि मैंडेटरी यानी कह सकते हो बेसिक इन्फॉर्मेशन है, जो कि आपको पता है कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले जो बैंक होता है फ्रेंड वो आपकी बेसिक इन्फॉर्मेशन ही देखता है कि भाई अकाउंट नंबर क्या है, आपका नाम क्या है, बैंक क्या है, डेट क्या है, मोबाइल नंबर क्या है, यही सब चीज़ें आपकी जो है बेसिक इन्फॉर्मेशन में आती हैं, इसलिए आपको ये फिल करना है। तो चलिए हम लोग फिल करते हैं। सबसे पहले आपको ऊपर की ओर देखने के लिए मिल रहा होगा क्या फ्रेंड, बैंक यानी बैंक का नाम आपको क्या करना है, bank State Bank of India आपको यहाँ पे फिल कर देना है। उसके जस्ट आगे लिखा हुआ क्या ब्रांच। फ्रेंड ब्रांच का नाम यहाँ पे उसका एड्रेस होता है, आपको सिंपल में उसका एड्रेस यहाँ पे फिल कर देना है जहाँ से आपने फॉर्म लिया गया है, जहाँ पे आपका खाता खुला हुआ है वहीं का आपको क्या करना है यहाँ पे एड्रेस फिल कर देना है। उसके जस्ट आगे आता है डेट। फ्रेंड डेट आपको उस दिन की फिल करना है जिस दिन आप ये फॉर्म जो है अपनी बैंक ब्रांच में सबमिट करो। ऐसा नहीं है कि आपने आज ये फॉर्म लिया है और आज की डेट डाल दी और अब आप उसको सबमिट करोगे कल परसों। तो फ्रेंड ऐसी गलती नहीं करनी है, आपको उसी दिन की डेट यहाँ फिल करनी है जिस दिन आप ये फॉर्म जो है अपनी बैंक ब्रांच में सबमिट करो। उसके जस्ट नीचे आता है क्या first applicant name and second applicant name. First applicant name का मतलब क्या है भाई और सेकंड एप्लीकेंट का मतलब क्या है। यहाँ बहुत से लोग कंफ्यूज रहते हैं इस चीज़ में कि भाई आखिरकार यहाँ दो दो नाम कैसे हैं। तो मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि अगर आपका खाता ज्वाइंट है, किसी के साथ जुड़ा हुआ है, तो आपको सिंपली करना क्या है, पहले अपना नाम लिखना है यहाँ पे और दूसरे नंबर फ्रेंड उसका नाम लिखना है जिसके साथ आपका खाता जुड़ा हुआ है। तो सिंपल में अगर आपका खाता यहाँ पे सेल्फ है या सिंगल खाता है तो आपको केवल अपना नाम लिखना है और नीचे वाला पोर्शन आपको खाली छोड़ देना है। उसके जस्ट नीचे आता है क्या अकाउंट नंबर, आपको आपकी पासबुक पर लिखा हुआ अकाउंट नंबर सिंपली आपको यहाँ पे फिल कर देना है। उसके जस्ट बगल में लिखा हुआ क्या फ्रेंड मोबाइल नंबर। फ्रेंड आपको मोबाइल नंबर उसी वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे फिल करना है जो कि आपके बैंक अकाउंट में रजिस्टर्ड हो। ऐसा नहीं है कि आपने यहाँ पे कोई मोबाइल नंबर रख दिया और फिर बाद में कहो कि यार मेरे तो ओटीपी आना बंद हो गए। तो फ्रेंड आपको ऐसी गलती नहीं करनी है, आपको रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर ही क्या करना है आपको यहाँ पे फिल करना है। अब चलिए ये तो आपका पोर्शन था जो फिल हो चुका है। आप कुछ लोग सोच रहे होंगे भाई आपने फिल क्यों नहीं किया, तो भाई मैं फिल करके इसलिए नहीं बता सकता हूँ, अगर मैं आपको गलत भी फिल करूँगा तो यूट्यूब मुझे तुरंत कम्युनिटी गाइडलाइंस स्ट्राइक दे देगा और तीन स्ट्राइक मतलब हमारा चैनल गया। तो इसलिए फ्रेंड आपको यहाँ पे गलती नहीं करनी है। मैं आपको प्रॉपर बता रहा हूँ कि यहाँ पे कोई भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन को हम लोग पब्लिकली शेयर नहीं कर सकते हैं, यूट्यूब ने तुरंत बैन कर दिया है। इसलिए फ्रेंड मैं आपको प्रॉपर बता रहा हूँ, यहाँ पे इंगित करके बता रहा हूँ, यहाँ पे मैं साइन कर करके बता रहा हूँ कि भाई आपको यहाँ पे क्या बनना है, यहाँ पे क्या बनना है, आपको यहाँ पे थोड़ा सा मैनेज कर लेना और चीज़ों को समझना है। तो आप यहाँ पे हम जो अपनी बेसिक इन्फॉर्मेशन थे वो फिल कर चुके हैं। अब आते हैं अपनी प्रॉब्लम पे। प्रॉब्लम क्या है भाई, प्रॉब्लम पे हम लोग फोकस करते हैं। देखिए अब प्रॉब्लम हमारी क्या है भाई, प्रॉब्लम आपको दिख रही होगी क्या, पैंतालीसवें नंबर पे क्या है यहाँ पे, request for locker conversion from single to joint. यानी कह सकते हो कि अगर आपका जो लॉकर है वो सिंगल है और आप उसको जॉइंट में कन्वर्ट करना चाहते हो तो सिंपल है, मैं आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, यहाँ पे टिक कर देना पहले और यहाँ पे आपको आपके लॉकर का नंबर यहाँ पे लिख देना है। लॉकर नंबर लिखने के बाद फ्रेंड आपको क्या करना है, थोड़ा सा नीचे आ जाना है और यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा क्या, फर्स्ट अकाउंट होल्डर सिग्नेचर। आपको यहाँ पे आपके सिग्नेचर करने हैं जो कि आपके बैंक अकाउंट में रजिस्टर्ड हो। ऐसा नहीं है कि आपने कोई भी सिग्नेचर कर दिए फिर बाद में कहो कि यार मेरा फॉर्म जो है रिजेक्ट हो गया। तो भाई आपको ऐसी गलती नहीं करनी है, आपको बहुत अच्छे से सोच समझ के आपको सिग्नेचर करनी है। और उसके जस्ट बगल में लिखा हुआ क्या, सेकंड अकाउंट होल्डर सिग्नेचर। आपको यहाँ पर वही सिग्नेचर लेने हैं जिसके साथ आपका खाता जुड़ा हुआ है, जिस बंदे के साथ आपका खाता जुड़ा हुआ है उसके सिग्नेचर आपको लेना यहाँ पे कंपलसरी है, क्योंकि आप उसकी मर्जी के बिना फ्रेंड यहाँ पे कोई भी हेरबदल नहीं कर पाओगे। तो चलिए अब यहाँ पे आपका जो फॉर्म है पूरी तरीके से फिल हो चुका है। अब आपको इस पर ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, ज़्यादा दिमाग लगाओगे तो फॉर्म गलत कर लोगे और अगर फॉर्म गलत हो गया तो आपको पता है भाई स्टेट बैंक वाले बहुत नचाते हैं। तो फ्रेंड आपको यहाँ पर ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। अब आपको क्या करना है भाई, डॉक्यूमेंट चाहिए। क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे आपको, यहाँ पे आपको एक पासबुक की फोटोकॉपी ले लेनी है, एक आधार कार्ड की फोटोकॉपी ले लेनी है और एक आपको यहाँ पे पैन कार्ड की भी ले लेनी है। पैन कार्ड की फोटोकॉपी, आधार कार्ड की फोटोकॉपी, पासबुक की फोटोकॉपी, तीनों आपको पंच कर देना है फ्रेंड। और पंच करने के बाद आपको आपके ऑपरेशनल मैनेजर के पास जाना हो, कहना है सर मेरा जो यहाँ पे लॉकर है उसको मुझे जॉइंट में कन्वर्ट कराना है, तो वो आपकी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर ली जाएगी फ्रेंड। और कुछ ही घंटों में, कुछ ही दिनों में आपकी जो रिक्वेस्ट है पूरी तरीके से यहाँ पे कंफर्म हो जाएगी। अब ये बताना थोड़ा सा मुश्किल है यार कितना टाइम होगी, क्यों? क्योंकि हर एक बैंक ब्रांच का जो प्रोसेस होती है, काम करने की स्पीड होती है, वो डिफरेंट डिफरेंस होती है, इसलिए हम फिक्स नहीं बता सकते हैं कि भाई यहाँ पे इतने टाइम में हो जाएगा। हालांकि आपकी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर ली जाएगी और बहुत जल्द से जल्द हो जाएगी। मैं आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आएगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए। Thank you so much.